स्पोर्ट्स तक को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आप हमें फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं। और हाँ, HOWZAT app को भी डाउनलोड करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि वहां लेजेंड्स को हराकर आप जीत सकते हैं दो गुना कैश।
तो हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग, सुप्रभात। और दीपक हूँ मैं और मेरे साथ साजिया हैं। Morning Update सेगमेंट है ये और इसमें आपको पता ही है कि हम आपको एक एक करके सारी खबरें बताते हैं खेल से जुड़ी हुई। और आईपीएल चल रहा है तो देखिए सबसे पहले बात आईपीएल की ही करेंगे। और कल कमाल का मुकाबला हुआ, धोनी ने जिस तरीके से कप्तानी की उसकी तारीफ़ हो रही है। हर कोई मान रहा है कि एज अ कप्तान धोनी अभी भी सबसे बेस्ट ही हैं। और धोनी ने जिस तरीके से कमाल किया, यानी कि एक समय पर जब आरसीबी की टीम Virat कोहली और देवदत्त पडिक्कल लगातार अच्छी बल्लेबाजी कर रहे थे और विकेट नहीं मिल रहा था आरसीबी का, तो उस समय पे धोनी का दिमाग काम आया और Dwayne Bravo आए वहाँ पे और उन्होंने विकेट निकाल के दिया। तो मैच में कुछ ये रहा कि छः विकेट से जीत गई चेन्नई सुपर किंग्स। और उसके बाद महेंद्र सिंह धोनी आए मैच के बाद बातचीत करने के लिए, Dwayne Bravo आए। और तो सबसे पहले बताते हैं कि Dwayne Bravo जो मैन ऑफ द मैच भी बने, उन्होंने चार ओवर में चौबीस रन देकर तीन विकेट भी निकाले। उन्होंने क्या कुछ कहा?
दीपक, Dwayne Bravo के साथ साथ हमें रविंद्र जडेजा की भी तारीफ़ करनी चाहिए, क्योंकि धोनी ने रविंद्र जडेजा की काफ़ी ज़्यादा तारीफ़ की है और कहा है कि उनका जो स्पेल था काफ़ी इंपॉर्टेंट था। Bravo ने भी उनके स्पेल को काफ़ी क्रूशल बताया है। जिस तरह से धोनी ने जडेजा और Bravo को दोनों एक छोर पे डाला कि एक छोर पे जडेजा दूसरे छोर पे Bravo, दोनों की तारीफ़ की है। हेजलवुड की तारीफ़ की, शार्दुल की तारीफ़ की और Bravo ने जडेजा के स्पेल को काफ़ी इंपॉर्टेंट बताया और कहा कि जिस तरह से तीन दो काफ़ी इंपॉर्टेंट विकेट Bravo ने ली थी, मैक्सवेल की और Virat कोहली की। Virat कोहली की विकेट को बहुत इंपॉर्टेंट बताया, कहा कि वह बहुत ज़्यादा अच्छे प्लेयर हैं। और एक बहुत ही लाइट जो एक कॉन्वर्जेशन हुई थी रायडू के साथ मैच के बाद, तो उस पर भी बात करते हुए उनसे पूछा गया कि आपको चैंपियन क्यों बुलाते हैं, तो उसके बारे में भी बोला कि मुझे चैंपियन इसलिए बुलाते हैं क्योंकि मैं जिताता हूँ।
तो देखिए चैंपियन तो हैं ही Dwayne Bravo और लगातार जिता भी रहे हैं इतने सालों से चेन्नई के लिए को। तो देखिए Dwayne Bravo ने जब Virat कोहली का विकेट लिया तो उस दौरान स्थिति ये थी कि आरसीबी का कोई विकेट नहीं मिल पा रहा था चेन्नई के गेंदबाजों को, और Virat और देवदत्त पडिक्कल बड़ी अच्छी बल्लेबाजी कर रहे थे। तो ऐसे में महेंद्र सिंह धोनी ने ये कहा कि देखिए जो Dwayne Bravo हैं उनको मैं अपना भाई बोलता हूँ और उनके पास स्लोवर गेंद वो बेहतरीन करते हैं और हमारे बीच इस चीज़ को लेकर काफ़ी बहस भी होती रहती है स्लोवर गेंद को। तो मैं उनको यही कहता हूँ कि आप ओवर में छः अलग अलग गेंद डालें। और Virat कोहली के खिलाफ जब वो ओवर डाल रहे थे तब भी मैंने उनको कहा कि छः अलग अलग ही गेंद डालिए और आपने देखा किस तरीके से उन्होंने Virat कोहली का विकेट निकाला। इसके अलावा महेंद्र सिंह धोनी ने ये कहा कि जब ड्रिंक ब्रेक हुआ था तो मैंने सोचा था कि मोइन अली से गेंदबाजी कराऊंगा दूसरे छोर से, क्योंकि विकेट आठवें ओवर के बाद स्लो हो रहा था, लेकिन फिर अचानक से मेरा दिमाग बदला और मैंने Dwayne Bravo का लगाया, क्योंकि Bravo फिर ऐसी सिचुएशन में ना आए कि बहुत लेट हो जाए आखिरी के ओवरों में। और धोनी का ये पैंतरा काम कर गया और देखा आपने किस तरीके से आरसीबी के बल्लेबाज आखिरी ओवरों में और Dwayne Bravo का जो स्पेल था रनों के लिए तरस गए। अब इसके बाद बात कर लेते हैं आरसीबी के कप्तान Virat कोहली की। वो हार से काफ़ी ज़्यादा निराश नजर आए। उन्होंने कई चीज़ों पर बातचीत की। उन्होंने सबसे पहले अपने गेंदबाजों पर भी सवाल उठाए कि यार गेंदबाजी में मुझे कोई एक्स फैक्टर नज़र नहीं आया शुरुआती पाँच ओवरों में जैसा होना चाहिए और दबाव बनाना चाहिए था सीएसके के बल्लेबाजों पर, वो चीज़ नहीं हुई। इसके अलावा उन्होंने बल्लेबाजों को लेकर भी कहा कि देखिए हमारी शुरुआत बेहतर हुई, लेकिन उसके बाद जिस तरीके से आखिरी के ओवरों में हम रन नहीं बना पाए, सीएसके के गेंदबाजों ने बड़ी अच्छी गेंदबाजी की, उन्होंने यॉर्कर्स डाली, हम जो कमज़ोर गेंद होती थी उन पर ही शॉट लगा पाए और सीएसके ने इस दौरान बड़ी अच्छी गेंदबाजी की, तो हम 175 के स्कोर के आसपास पहुंच सकते थे, लेकिन हम 20-25 रन पीछे रह गए।
जी बिल्कुल दीपक, उन्होंने यही कहा कि 175 का स्कोर बिल्कुल अच्छा होता और कंसिस्टेंसी नहीं थी। और उन्होंने ये भी बोला दीपक कि, कि दो जो हार मिली है कलकत्ता के खिलाफ मिली थी और कल जो चेन्नई सुपर किंग्स के खिलाफ मिली है, उन्होंने बोला जो हार सीएसके के खिलाफ मिली है वो ज़्यादा डिसअपॉइंटिंग थी टीम के लिए।
तो देखिए Virat का साफ कहना था कि यार हार इसलिए ज़्यादा डिसअपॉइंटिंग है क्योंकि जो केकेआर के खिलाफ मैच हुआ उसमें तो हम कहीं थे ही नहीं, मैच में हम एक तरफा हारे और जो ये मुकाबला हुआ सीएसके के खिलाफ उसमें हम मैच में बने हुए थे, स्टार्टिंग में हो चाहे बाद में, हमारे गेंदबाजों के पास एक मौका था लेकिन उसे भुनाया नहीं गया और टीम हार गई। तो देखिए आरसीबी यूएई की सरजमी पर लगातार अपने सात मुकाबले हार चुकी है, यानी कि पिछले सात मुकाबले यूएई में खेले हैं आरसीबी ने, वो हारी है। और इस आईपीएल में आपको बता दूं कि दो मुकाबले अभी तक उन्होंने खेले हैं यूएई में और दोनों हार गए हैं। इसका मतलब ये है कि Virat की टीम अभी वैसे पॉइंट्स टेबल में नंबर तीन पर है, लेकिन उनके लिए स्थिति ज़्यादा बेहतर नहीं है, क्योंकि आपको मैं सीधे पॉइंट्स टेबल का हाल बताता हूं। और सबसे पहले शुरुआत करेंगे नंबर एक टीम के साथ जो कि सीएसके है। सीएसके नंबर एक पर है, नौ मैच चौदह पॉइंट, और उनके लिए देखिए अब प्लेऑफ में एंट्री करना ज़्यादा बड़ी बात नहीं है, उनके लिए असली जंग है कि नंबर एक और नंबर दो पर जगह बनाई जाए जो नॉकआउट में फ़ायदा पहुँचाता है प्लेऑफ में। और उसके बाद दूसरे नंबर पे दिल्ली कैपिटल्स है, तीसरे नंबर पे आरसीबी की टीम है और नौ मैच में अभी उनके दस पॉइंट्स हैं, यानी कि अभी उनका सफ़र काफ़ी बाकी है, उन्हें आने वाले मुकाबलों में जीत तलाशनी होगी तभी वो प्लेऑफ की रेस में बने रहेंगे। और उसके बाद चौथे नंबर पर केकेआर है। तो ये पॉइंट्स टेबल में टॉप की अभी चार टीमें हैं और Virat कोहली की टीम अपने दोनों मुकाबले यूएई में हारी गई है। तो आज देखिए, आज सुपर सैटरडे है, आज दो बड़े मुकाबले हैं आईपीएल में और आज के जो दोनों मुकाबले मैं आपको फटाफट बता दूं कि जो दोपहर वाला मुकाबला है जो इंडियन टाइम के अकॉर्डिंग साढ़े तीन बजे खेला जाएगा, वो दिल्ली और राजस्थान के बीच में है और दोनों ही टीमें ऐसी है जो अपने पिछले मुकाबले शायद जीत के आई है और दोनों ही टीमों के लिए यह अहम मुकाबला है। दूसरी तरफ अगर शाम वाला मुकाबला देखें तो वह हैदराबाद और पंजाब के बीच में है और दोनों ही टीमें यहाँ ऐसी हैं जो अपना पिछला मुकाबला हार कर आई हैं और जीत तलाशना चाहेगी। तो देखिए दो मुकाबले हैं, आज बड़ा दिन है, कल तो आपने जीता ही होगा HOWZAT पे, तो आज यार दो मुकाबले हैं, अपनी टीम बनाइए और आज जो मौका है उसे फ़ायदा उठाइए उसका, क्योंकि दो दिन डबल हेडर हैं, कल भी डबल हेडर हैं, तो आपको दो दिन में ही चार मुकाबले मिल जाएंगे। और देखिए आप देख ही रहे हैं कि टी ट्वेंटी सुपर सेल है, छब्बीस सितंबर तक चलने वाली है। तो देखिए अब दिन ही दो बचे हैं, तो आप इस डबल हेडर का फ़ायदा उठाइए, अपनी टीम बनाइए और ढेर सारे प्राइज़ जीतिए। अब बात कर लेते हैं शाजिया और ख़बरों पर, और कई खबरें निकल कर आ रही है। आपने महेंद्र सिंह धोनी के बारे में बातचीत की थी कि महेंद्र सिंह धोनी को लेकर माइकल वॉन ने एक बयान दिया है, वो क्या बयान दिया है आप बताइए ज़रा।
दीपक, माइकल वॉन के तो बयान आते रहते हैं, इंडिया के ख़िलाफ़ काफ़ी सारे बयान आते रहते हैं, लेकिन इस बार उन्होंने काफ़ी अच्छा कहा है कि एक जो धोनी का मेंटर बनाने का डिसीजन था इंडियन बोर्ड का, वो सबसे बड़ा और सबसे अच्छा डिसीजन था अब तक का। जिस तरह क्या उनका माइंड है, ब्रेन है, वो टीम को काफ़ी ज़्यादा मदद करेगा, माइकल वॉन का ये मानना है।
तो देखिए, आइए तो सबको पता है कि धोनी का दिमाग किस तरीके से तेज़ है और किस तरीके से वो matches, हारे हुए matches भी जिता सकते हैं। तो माइकल वॉन ने तारीफ़ ही की है धोनी की। इसके अलावा आप बात कर लेते हैं श्रेयस अय्यर की। श्रेयस अय्यर इंजरी के बाद आए दिल्ली के लिए खेलने, कप्तान नहीं हैं, लेकिन एज अ बल्लेबाज उन्होंने अपनी छाप छोड़ी। एज अ बल्लेबाज उन्होंने बताया कि वो अभी भी इंजरी के बाद कितने बढ़िया टच में है और उनसे तो और ज़्यादा उम्मीदें बढ़ गई है, क्योंकि तो ब्रैड हॉग ने, पूर्व ऑस्ट्रेलियाई क्रिकेटर, उन्होंने श्रेयस अय्यर पर बड़ी बात बोल दी है। उन्होंने श्रेयस अय्यर का जब प्रेस कॉन्फ्रेंस देखा तो उनके दिमाग में कई तरह की चीज़ें आई।
जी दीपक, बहुत ही ज़्यादा तारीफ़ है कि ब्रैड हॉग ने श्रेयस अय्यर को, और ये भी कह दिया कि वो उन, उनको इंडिया का फ्यूचर कैप्टन देखते हैं, और कहा कि जिस तरह से उन्होंने दिल्ली कैपिटल्स के लिए बैटिंग की और जिस तरह से पंत के कप्तान बनने के बावजूद एज अ टीम मैन रहे, जब पूछा गया कि अय्यर से कि किस तरह वो फील करते हैं पंत के कप्तान बनने पे, उन्होंने यही कहा कि वो बहुत खुश हैं, वो ये फ्रेंचाइज का डिसीजन है। और उसका भी तारीफ़ करते हुए ब्रैड हॉग ने बोला कि ये एक टीम मैन की क्वालिटीज़ है, उनको टीम मैन जैसा समझते हैं और ये सारे फ्यूचर कैप्टन की तरह तौर पे देखते हैं वो अय्यर को।
तो देखिए, ब्रैड हॉग को Iyer as a future captain लगते हैं और ज़रूर वो इस लिस्ट में शामिल भी होंगे, क्योंकि जिस तरीके से उन्होंने दिल्ली के लिए लास्ट ईयर कप्तानी की थी, फाइनल में पहुंचे थे, वो शानदार था। और एज अ बल्लेबाज दिल्ली को इस बार उनसे बहुत ही ज़्यादा उम्मीदें हैं इस आईपीएल के दूसरे पार्ट में। तो देखिए, अब श्रेयस अय्यर की बात कर ली हमने, अब फटाफट बीसीसीआई की बात कर लेते हैं। बीसीसीआई ने एक बड़ा अच्छा ऐलान किया है, एक मतलब बहुत बेहतरीन ऐलान है।
जी बिल्कुल दीपक, बीसीसीआई ने जो आ, आ, बात चल रही है, उनकी जो बीसीसीआई एपेक्स काउंसिल मीटिंग थी, उस पर ये बात चली कि pension for former cricketers, pension की अप्रूवल जो है फॉर्मर क्रिकेटर्स के लिए, और ये सिर्फ ना फॉर्मर क्रिकेटर्स के लिए, जो उनके विडोज़ होते हैं फॉर्मर क्रिकेटर्स उनके लिए, और विमेन फॉर्मर क्रिकेटर्स के लिए भी।
तो देखिए, अब बात कर लेते हैं हम वुमेंस क्रिकेट की। और वुमेंस क्रिकेट के लिए कल का दिन अच्छा नहीं रहा, क्योंकि हमारी इंडियन टीम ऑस्ट्रेलिया से दूसरा वनडे भी हार गई और तीन मैचों की वनडे सीरीज़ में अब ऑस्ट्रेलिया को दो जीरो से अजय बढ़त हासिल है। और ये जो कल का मुकाबला रहा, बड़ा एक रोमांचक मुकाबला रहा और जिस तरीके से ऑस्ट्रेलिया ने जीता, ज़रूर टीम इंडिया निराश होगी, लेकिन उम्मीद करते हैं कि अगले मुकाबले में, यानी कि सीरीज़ के आखिरी मुकाबले में इंडियन टीम जीते। अब फटाफट बात कर लेते हैं श्रीलंकन क्रिकेट को लेकर भी, जहां से खबर आई है कि महिला जयवर्धने उनके साथ वर्ल्ड कप में कंसल्टेंट के रूप में रहेंगे शुरुआती दौर में। और इसके बारे में कुछ समय पहले से ही चर्चा थी कि श्रीलंका क्रिकेट ने जयवर्धने से बातचीत की थी और उन्होंने कहा था कि ठीक है, मैं वर्ल्ड कप में कंसल्टेंट बन जाऊंगा। तो ये हमने आपको Morning Update में सारी खबरें बता दी और आज आपको फिर से एक बार याद दिला दें कि दो मैच हैं आज आईपीएल में, तो अपनी टीम बनाना मत भूलिए और जल्दी से HOWZAT app को डाउनलोड कीजिए और ढेर सारे प्राइज़ जीतिए। और उसके अलावा अगर आपको वीडियो पसंद आया हो, आपको इन्फॉर्मेटिव लगा हो, आपको लगा हो कि हमने आपको सारी खबरें बता दी आज जो आपके लिए ज़रूरी थी सुबह सुबह चाय के साथ, तो आप ज़रूर इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और साथ ही स्पोर्ट्स तक को सब्सक्राइब कीजिए। और सब्सक्राइब करने के साथ नोटिफिकेशन की जो घंटी है वो ज़रूर बजाइए, क्योंकि जब आप वो घंटी नहीं बजाते हैं तो फिर आपको कोई भी खबर की घंटी नहीं मिलती है, आपको पता नहीं चलता। और स्पोर्ट्स तक का ऐप आ गया है और उम्मीद करता हूं कि आपने अभी तक डाउनलोड कर ही लिया होगा, क्योंकि फटाफट बहुत तेज़ी से डाउनलोड हो रहे हैं शाजिया। और अगर अभी तक आपने डाउनलोड नहीं किया है, थोड़ा पीछे रह गए हैं, तो उस रेस में आगे बढ़िए और फटाफट ऐप को डाउनलोड कीजिए। बहुत सारे स्पेशल चीज़ें हैं आपके लिए उस ऐप पे। और हमें इजाज़त दीजिए, मुझे और शाजिया को, आपके और इस वीडियो को लाइक कर लीजिए।
स्पोर्ट्स तक को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आप हमें फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं। और हाँ, HOWZAT app को भी डाउनलोड करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि वहां लेजेंड्स को हराकर आप जीत सकते हैं दो गुना कैश।